Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए एक और हैशटैग BeBold की वीडियो। कुछ दिन पहले मेरे चैनल पे आपने वीडियो देखी होगी नेवल फैंटेसी के बारे में, अगर नहीं देखी तो देख लीजिएगा, उसका लिंक मैं आपको यहाँ कहीं आई बटन पे दे दूँगी। आज का वीडियो उसी से ही रिलेटेड है क्योंकि और भी कमेंट्स मेरे पास आए थे कि और फैंटेसीज़ के बारे में भी मैं वीडियो बनाऊं, तो आज की वीडियो है foot fantasy को लेके, और ये क्या होती है, कहाँ तक सही है और कब ये गलत है, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में। तो वीडियो में बने रहना एंड तक। पसंद आती है वीडियोस तो लाइक करना मत भूला करो, लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कर सकते हैं आप, और कमेंट सेक्शन में अपना रिव्यू या फिर अपनी कोई सजेशन या अपनी कोई रिक्वेस्ट आप मुझे दे सकते हैं। और मेरी सारी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करना। तो जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि हर इंसान की लाइकिंग, डिसलाइकिंग और उसका सेक्सुअल प्रेफरेंस अलग-अलग हो सकता है, किस चीज़ से उसे सेक्सुअल अराउजनेस होती है, बॉडी का कोई भी ऐसा एक पार्ट जो कि उसे ज़्यादा सेक्सुअली एक्साइटेड करे या सेक्सुअली अराउज करे उसे, ये पॉसिबल है और ये हर किसी के लिए अलग-अलग हो सकता है। जैसे कि बहुत सारे लोगों को नेवल फैंटेसी जैसे हमने डिस्कस करी वो होती है, कुछ लोगों को ब्रेस्ट, फीमेल ब्रेस्ट हैं या बम वाला एरिया है या फिगर है। तो ये हर इंसान का अलग-अलग हो सकता है कि क्या चीज़ उसे ज़्यादा एक्साइट या अट्रैक्ट करती है। अब बात करते हैं जहाँ तक foot fantasy की, तो ये लोगों को जिनको होती है उनको फीमेल के, जैसे कि अगर मेल को है तो फीमेल के जो पैर हैं वो उन्हें बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं उनकी तरफ, और सीधा जब वो किसी फीमेल को देखते हैं तो उनकी नज़र उनके पैरों पे जाती है कि उनके पैर कैसे हैं। और इसीलिए बहुत सारी फीमेल ऐसी होती हैं जो अपने पैरों का बहुत अच्छे से ध्यान रखती हैं, उनकी केयर करती हैं, जैसे हम अपने फेस की करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। जैसे कि पैरों में बिछिया पहनना, पायल पहनना, महावर लगाना, मेहंदी लगाना उनको और अच्छा सा दिखाने के लिए। इसके अलावा नेल्स जो हैं वो बहुत अच्छे से करके रखना, नेल पेंट लगाना, पैरों पे रेगुलर बेसिस पे पेडिक्योर कराना, उनको बहुत एकदम एनहेंस करके रखती हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि उनके जो पैर हैं वो सुंदर हैं और कहीं ना कहीं जिनकी foot फेटिश होती है उनको ऐसे जो feet होते हैं फीमेल्स के वो अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ। अब ये जो बात मैंने पहले कही थी कि इट इज़ कम्प्लीटली ओके कि अगर आपको किसी एक बॉडी पार्ट से रिलेटेड ज़्यादा फैटिश हो या वो आपको पसंद हो, तो वैसे ही foot वाले केस में भी इट इज़ कम्प्लीटली ओके। बहुत सारे लोग इसको फोर प्ले में भी यूज़ करते हैं, जैसे फोर प्ले की शुरुआत ही वो पैरों से करते हैं, किस करना, टच करना फोर प्ले में और उसे यूज़ करना, so it is also completely fine. अब बात कर लेते हैं कब ये चीज़ें ठीक नहीं हैं। मैंने रिसेंटली कहीं ये सुना कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें foot फेटिश होती है कि वो अपने उस फीमेल के जिसके पैरों पे वो फ़िदा हो जाते हैं ना, उसके पैरों की गंदगी भी चाट के साफ़ कर सकते हैं या फिर उसके पैरों का कुचला हुआ खाना तक खा सकते हैं। आई I mean mean, ठीक है आपको किसी के पैर पसंद आ रहे हैं, लेकिन अपनी हाइजीन भी तो कुछ होता है। इतना भी किसी फैटिश के पीछे खुद को क्या लगा लेना कि आप अपने सेंसेस ही भूल जाओ कि ये अनहाइजीनिक है कितना। इसके अलावा ये भी मैंने आ, सुना कि जिसको foot फेटिश होती है ना, वो उस फीमेल का गुलाम जैसा बन जाता है, जिसके पीछे, जिसके पैरों के पीछे स्पेशली वो फिदा हो जाता है कि वो जो कहेगी वो करने को तैयार है, जस्ट उसके foot उसे चाहिए, वो उसे देखने हैं, टच करने हैं, किस करने हैं, और उनके पीछे सब पागल सा हो जाना। और बहुत सारे लोग अपने you know relation भी इसी बेसिस पे चलाते हैं, इसी बेसिस पे you know कुछ भी करने को तैयार हैं, पैसे उड़ाने को तैयार हैं ऐसी फीमेल पे जिसके पैरों पे वो फ़िदा हो जाते हैं। खैर मैं इस पे ये बोलना चाहूँगी कि देखिए, एक फ़ीमेल को अगर आप सिर्फ अपनी एक फैटिश के बेस पे पसंद करते हो तो ऐसा रिश्ता क्या आप खुद सोच के देखिए, थोड़ा सेंसेस लगा के आगे तक चल पाएगा? आपने ऐसी पार्टनर को चूज़ कर लिया अपने लिए, आप बहुत खुश हो अपनी फैटिश के साथ में कि वो कंप्लीट हो गई, आप हो सकता है सेक्सुअली बहुत खुश रहो उस पार्टनर के साथ, लेकिन क्या एक रिश्ता या एक शादी अम, सिर्फ एक फैटिश के बेस पे या फिर सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअली आप खुश हो उस बेस पे चल सकते हैं? नहीं, ये एक पार्ट ज़रूर हो सकता है आपकी मैरिड लाइफ का या फिर आपके रिलेशनशिप का कि आप सेक्सुअली हैप्पी रहने चाहिए, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आपका मेंटल पीस रहना, आप उस इंसान के साथ अच्छा फील करो, उसके साथ आपका नेचर, आपका बिहेवियर, आपका रहन सहन, लाइफ स्टाइल कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत मेल खाता हो, वो इंसान आपके साथ थोड़े एडजस्ट करने को रेडी हो, आप उसके साथ थोड़े एडजस्ट करो। ऐसे ही तो चलती है ना ज़िंदगी की गाड़ी, जो हस्बैंड वाइफ का रिलेशन होता है। तो बहुत सारी चीज़ें मायने रखती हैं एक रिश्ते को सक्सेसफुल बनाने में। अगर सिर्फ एक फैटिश के चलते आप किसी को पसंद कर लेते हो और सेक्सुअली आप चलो खुश भी रह सकते हो उसके साथ में, लेकिन उसके अलावा जो आपकी बाकी की ज़िंदगी चलने वाली है, वो इंसान आपके घर वालों को कैसे ट्रीट कर रहा है, आपकी family को कैसे ट्रीट कर रहा है, आपका कितना ध्यान रख रहा है। बेडरूम में तो आप बहुत खुश हो, लेकिन उसके बाहर की जो दुनिया है, क्या वहाँ पर भी आपके लिए वो एक सही जीवन साथी है या नहीं, वहाँ पे मामला थोड़ा सा ट्रिकी पड़ जाता है। तो एट दी एंड मैं यही बोलना चाहूँगी कि देखिए, किसी बॉडी पार्ट को लेके फैटिश होना सही है, इस फैटिश को लेके आप अपना पार्टनर चूज़ करो, ये भी कहीं ना कहीं सही है, लेकिन इतने अंधे मत हो जाओ कि बाकी चीज़ें आप देखो ही ना और बिल्कुल दीवाने से हो जाओ इस foot फेटिश को या फिर किसी और फैटिश को लेके। ठीक है, तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को ख़त्म करती हूँ। I hope मैं जो बात समझाना चाहती थी वो आपको समझ आई हो और अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक करना, इसे शेयर करना और ऐसे लोगों के साथ में जिनको इस तरह की फैटिश है तो थोड़ा उनका दिमाग खुले, और सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को ऐसे और वीडियोस देखते रहने के लिए। अभी मैं चलती हूँ, बाय बाय, टेक केयर।